Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ। और मैं Librarian Sumer Singh कछावा आज की जो स्पेशल क्लास है, इस क्लास में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज ये क्लास उन विद्यार्थियों के लिए है जिनके मन में एक बहुत बड़ा सवाल रहता है, और बिल्कुल सवाल होना भी चाहिए, क्योंकि library science एक ऐसा फील्ड है जिसके अंदर छह महीने का जो कोर्स होता है जिसको हम सी एल I कहते हैं, एक साल का जो डिप्लोमा होता है जिसे हम डी एल I कहते हैं, और ग्रेजुएशन के बाद एक बैचलर डिग्री होती है जिसे हम बी एल I कहते हैं, और बैचलर डिग्री के बाद एक मास्टर डिग्री होती है जिसे हम एम एल एस करते हैं, एम एल I कहते हैं। ये चारों ऐसे डिप्लोमा या मास्टर डिग्री या सर्टिफिकेट है। अगर वर्तमान में हम देखा जाए तो ऑल ओवर इंडिया या किसी भी स्टेट का अगर कोई स्टूडेंट होता है, ये सारे डिप्लोमा डिग्री वगैरह वो हमेशा जो है 90% स्टूडेंट्स डिस्टेंस एजुकेशन से कोर्स करता है। चाहे वो हम नेशनल लेवल की बात करें इग्नू से हो, चाहे हम स्टेट लेवल की बात करते हो वीओएमयू कोटा है, और भी अन्य राज्यों में डिस्टेंस एजुकेशन यूनिवर्सिटी है, वहां से 90% बच्चे डिग्री या डिप्लोमा वहां से करते हैं। तो डिस्टेंस एजुकेशन से डिग्री डिप्लोमा करने की वजह से उनके सिलेबस को लेकर बहुत ज्यादा उनको प्रॉब्लम रहती है कि हम library science को पढ़ना कहां से शुरू करते हैं। जो वो डिग्री डिप्लोमा करते हैं उसको हम एकेडमिक कोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एकेडमिक कोर्स करते हैं, कहते हैं जिसको जो है डिस्टेंस एजुकेशन से कोर्स करते हैं। लेकिन जब हम कंपटीशन लेवल की बात करते हैं और कंपटीशन लेवल का जो हम एग्जाम देते हैं उसका जो सिलेबस होता है वो काफी चीजें होती है। क्यों कि एकेडमिक कोर्स में हमें थ्योरेटिकल चीजें पढ़नी होती हैं, कल एग्जाम है आज भी हम थोड़ी बहुत पढ़ लेते हैं तो पास हो जाते हैं। लेकिन अगर हमें आपने सपना देखा है Librarian बनने का, तो आपको अब आपके सामने एक कंपटीशन एग्जाम फाइट करना होता है। इस क्लास को आप लास्ट तक देखिए, आपको एक एक चीज जो आपके मन में जो सवाल जो घूम रहा है उस हर सवाल का आपको आज की इस क्लास में आंसर मिलेगा। बहुत सारे बच्चे फोन आए, मैसेज आए कि सर library science को हम पढ़ना कहां से शुरू करें, कहां से ऐसे, कहां से हम शुरू करें ताकि library science हमें समझ में आना शुरू हो जाए। तो आज इस क्लास में आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहें। इस क्लास के अंदर हम <coughs> हम एक एक पॉइंट को हम एनालिसिस करेंगे ताकि आपको library science बहुत ज्यादा इजी महसूस होगी। ठीक है दोस्तों, आइए हम शुरुआत करते हैं। और आज का जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट विषय है कि library science को पढ़ना कहाँ से शुरू करें, कौन सा पार्ट पहले पढ़े, उस पार्ट के अंदर कौन कौन से टॉपिक होते हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। हालांकि सबको पता है कि library science बनने के लिए पांच पार्ट हमें पढ़ने, library science को पढ़ने के लिए या Librarian बनने के लिए पांच पार्ट हमें पढ़ने पड़ते हैं और मैंने आपको उसका जिक्र भी कर दिया। लेकिन उस पांच पार्ट में से सबसे पहला कौन सा पार्ट हम पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं। जो भी इस विद्यार्थी, जो भी विद्यार्थी इस क्लास को लाइव देख रहे हैं, आप सभी से निवेदन है कि आप इस क्लास को सबसे पहले लाइक कीजिए और जो है, जो है सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और कमेंट जरूर कीजिए, क्योंकि आपके जो पॉजिटिव कमेंट है वो हमेशा मुझे मोटिवेट करता है आपकी माइंड को समझने की, आप क्या चाहते हैं, आपके मन में क्या सवाल घूम रहा है, उसके बाद मैं आपके लिए अच्छा सा नया वीडियो बनाऊं। तो आइए शुरुआत करते हैं आपकी इस क्लास को। क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है OSI for library science, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको आने वाले समय में जो भी यूट्यूब पर फ्री क्लास होगी उसकी पीडीएफ भी मिलेगी और डेली पांच इंपॉर्टेंट जो है एमसीक्यू भी आपको प्रोवाइड करवाएंगे और यूट्यूब की जो लाइव पीडीएफ है बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगी। और आने वाले समय में जो भी छोटी मोटी library science की जो अपडेट है हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर आपको ज्वाइन कर, ज्वाइन करने से आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। तो सबसे पहले आप हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है OSI for library science, उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट है कि सबसे मन में यही सवाल आता है कि सर library science को हम कहाँ से शुरू करें। और मैं हमेशा आपको बताता हूं कि library science में दो तरह के कंपटीशन होता है, एक तो होता है बीलिप लेवल का और एक होता है एमलिप लेवल का। बीलिप लेवल का कंपटीशन के अंदर आपको पांच पार्ट आपको पढ़ने होते हैं और एमलिप लेवल का कंपटीशन में आपको दस भाग पढ़ने पड़ते हैं। कितने भाग भाई? दस भाग पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। तो अब bihar librarian की जो तैयारी करने वाले विद्यार्थियों को आपका जो क्वेश्चन का लेवल होगा, आपका जो एग्जाम का लेवल होगा वो बीलिप लेवल का होगा। तो आप अब जो है बीलिप लेवल का जो कंपटीशन एग्जाम देने जा रहे हो, तो बीलिप लेवल का जो आपका जो सिलेबस है, पहले आपको सिलेबस को क्या करना है, डिस्कस करना है। तो सबसे पहले जाते ही अगर आपने आज से ही अगर आपने सपना देख लिया है Librarian बनने का, बिहार में आने वाली भर्ती में Librarian बनने का अगर आपको आपने सपना देखा हो, तो आज से ये जो मैं आपको बता रहा हूं इस तरीके से आप library science को पढ़ना शुरू कर दीजिए। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं अगले छह महीने के अंदर आपकी जो Librarian बनने का जो सपना है वो हंड्रेड परसेंट आपका पूरा हो जाएगा दोस्तों।
तरीका क्या है कि स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले ही बताया कि 90% स्टूडेंट डिस्टेंस एजुकेशन से करते हैं कोर्स, इसलिए उसको पता नहीं चलता है कि हम कहां से पढ़ना शुरू करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं, बिलीफ लेवल का कंपटीशन में आपका जो सिलेबस होता है उसके अंदर पांच पार्ट होता है, जिसके अंदर पहला पार्ट होता है वो होता है foundation of library and information science, मतलब पुस्तकालय और सूचना विज्ञान का आधार। अब आधार के अंदर हम एक ही टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। दूसरा जो होता है ये सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्यों माना जाता है? जिसे हम नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन, ज्ञान संगठन, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग एंड रिट्रायल, इसको सबसे ज्यादा क्यों माना जाता है कि ये जो पार्ट होता है वो आपके प्रैक्टिकल क्लासेस से संबंध रखता है। किससे भाई? प्रैक्टिकल क्लास से ये संबंध रखता है। इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और यही पार्ट जो है जिसको ज्यादा समझने में टाइम लगता है। तीसरा जो पार्ट होता है वो होता है आपके management of libraries and information centre and institute के लाइब्रेरी को चलाने के लिए लाइब्रेरी का क्या मैनेजमेंट होना चाहिए, पुस्तकालय क्या प्रबंधन होना चाहिए, उसके बारे में। चौथा जो भाग होता है इंफॉर्मेशन सोर्स एंड सर्विस, सूचना स्रोत और सूचना सेवा क्या होती है, इसके अंदर ध्यान रखना है। रेफरेंस सर्विस भी आती है, ध्यान रखना। रेफरेंस सर्विस का मतलब होता है संदर्भ सेवा। क्या होता है दोस्तों? संदर्भ सेवा भी आती है। और पांचवा और अंतिम जो पार्ट होता है वो होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का मतलब सूचना प्रौद्योगिकी, जिसे हम बेसिक कंप्यूटर भी कहते हैं, और लाइब्रेरी ऑटोमेशन से संबंधित भी यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम शुरुआत करते हैं और आज से आप ये आज से इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि हम library science को कहां से पढ़ना शुरू करें। तो सबसे पहले library science की अगर आप शुरुआत कर रहे हो पढ़ना आज से, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपके दिमाग में एक चीज क्लियर हो गई, अब आपके सामने आप बिलिप लेवल का, बिलिप स्तर का जो है कंपटीशन एग्जाम देने जा रहे हो। और बिलिप लेवल के जो एग्जाम कौन कौन से होते हैं, KVS, NVS, D triple S B, Rajasthan second grade, Rajasthan third grade, Bihar, Jharkhand, कोई भी स्टेट लेवल का जो कंपटीशन होता है वो बिलिप लेवल का होता है। और बिलिप लेवल के कंपटीशन में आपको ये पांच पार्ट आपको पढ़ने होते हैं। तो जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहा हो, देख रहा है, मैं आपको व्यक्तिगत सलाह देना चाहता हूं, अगर आपको ये पांच पार्ट पढ़ना है तो आज से ही आप पांच रजिस्टर मार्केट से खरीद लीजिएगा। पांच रजिस्टर आपको मेंटेन करना होगा, अलग-अलग रजिस्टर आपको मेंटेन करना होगा। पार्ट वन का अलग रजिस्टर, पार्ट टू का अलग रजिस्टर, पार्ट थ्री का अलग रजिस्टर, पार्ट फोर का अलग रजिस्टर और पार्ट फाइव का अलग रजिस्टर। क्योंकि जब आप एक बार पूरा जब आपका सिलेबस हो जाएगा तो आपको रिवीजन करने के लिए बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। डेली का एक पार्ट भी अगर आप रिवीजन करोगे तो पाँच दिन के अंदर आपका पूरा सिलेबस हो जाएगा और महीने में छह बार आपका रिवीजन होगा। जब एक ही टॉपिक को जब आप छह बार पढ़ोगे तो आपका जो एक महीने के बाद जो कंपटीशन एग्जाम होगा उसके अंदर आपकी जीत जो है हंड्रेड परसेंट होगी। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम बात करते हैं पार्ट वन। तो आपको शुरुआत कहां से करनी है भाई? अगर आपको कह रहे हैं कि मुझे library science समझ में नहीं आती है तो आपको ध्यान रखना, एक रजिस्टर लेना है और रजिस्टर में आपको सबसे पहले पार्ट वन की शुरुआत करनी है। पार्ट वन क्यों शुरुआत करनी है? पार्ट वन क्या है? ये आपके लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस मतलब पुस्तकालय और सूचना विज्ञान का आधार है। तो इसके अंदर सबसे पहला टॉपिक आपको पढ़ना पड़ेगा कि हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ लाइब्रेरीज, ठीक है ना। पहला टॉपिक आपका क्या होगा? Historical development development of libraries in India, development of libraries in India कि भारत के अंदर जितने भी लाइब्रेरीज हुई है, भारत के अंदर जो लाइब्रेरीज हुई है उसका जो है आपको ऐतिहासिक विकास आपको समझना है। अब जैसे भारत के अंदर कौन से, चाहे वो नालंदा लाइब्रेरी हो, चाहे वो नेशनल लाइब्रेरी हो, चाहे वो डिपॉजिटरी लाइब्रेरी हो, चाहे वो कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी हो, चाहे वो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बम्बई हो, चाहे वो दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी हो, ठीक है ना। तो आपको इंडिया के अंदर जितने भी लाइब्रेरीज हैं उनके बारे में आपका आपको ऐतिहासिक विकास है आपको समझना है। तो कम से कम दस ऐसी लाइब्रेरी है जिसके बारे में आपको शुरुआत करनी है। दूसरा आपका जो टॉपिक होगा वो होगा टाइप्स ऑफ लाइब्रेरी, के आपको लाइब्रेरी के प्रकार कितने होते हैं। ये आपको बेसिक चीजें होती हैं कि लाइब्रेरी के पुस्तकालय के प्रकार कितने होते हैं। तीन प्रकार के होते हैं। एक पब्लिक लाइब्रेरी होती है, पब्लिक लाइब्रेरी क्या होती है, दूसरा एकेडमिक लाइब्रेरी, तीसरा स्पेशल लाइब्रेरी है। ये यहां से आपको पता चलेगा, ठीक है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है national association, national and international association, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो एसोसिएशन बने हुए लाइब्रेरी के, ठीक है ना भाई, एसोसिएशन बने हुए लाइब्रेरी के, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो संघ बना हुआ है जिसमें आपको सारे जो संघ है उसके बारे में, जैसे भारत में आईएलए है, वर्ल्ड में एएलए है, एसलिब है, ठीक है ना भाई, एसलिब है, फिड है, ठीक है ना भाई, इफ्ला है, ठीक है, यूनेस्को है, ठीक है ना। ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे कम से कम दस बारह जो एसोसिएशन बने हुए हैं उनके बारे में आपको डिटेल से पढ़ने की जरूरत है, ध्यान रखना। उनके बारे में आपको क्या करना है दोस्तों, डिटेल से पढ़ने की जरूरत है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। चौथा टॉपिक है आपके सबसे इंपॉर्टेंट है, रंगानाथन के द्वारा जो पांच नियम दिए हुए हैं library science के, Five laws of library science, ये आपको इसमें आपको पढ़ना है कि five laws of library science, पुस्तकालय विज्ञान के जो पांच उपसूत्र हैं उन उपसूत्रों के बारे में आपको टॉपिक पढ़ना है। देखिए शुरुआत इन्हीं टॉपिक से शुरू होती है ताकि आपको library science के बारे में आपको पता चल जाए। छठा जो है आपको ध्यान रखना है सबसे इंपॉर्टेंट कि आपके जो लाइब्रेरी एक्ट बने हुए हैं, ध्यान रखना है आपके जो लाइब्रेरी एक्ट इन इंडिया के भारत के अंदर जो है पुस्तकालय अधिनियम बने हुए। लाइब्रेरी एक्ट का मतलब क्या होता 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 है दोस्तों, पुस्तकालय अधिनियम। तो आपको पता है कि वर्तमान में आपके जो वर्तमान में जो है भारत में पुस्तकालय जो अधिनियम है अलग अलग राज्यों के अंदर, तो आपको पता है कि वर्तमान में उन्नीस राज्य में उन्नीस राज्य में लाइब्रेरी एक्ट है और एक जो है केंद्र शासित प्रदेश है, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। तो कहाँ कहाँ पर लाइब्रेरी एक्ट है वो आपको उन्नीस राज्य के बारे में आपको पढ़ना है, कौन से राज्य में कब लाइब्रेरी एक्ट लागू हुआ था। फिर सातवां आपको ध्यान रखना है डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट, ध्यान रखना डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट, ध्यान रखना। तो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट जो उन्नीस सौ चौपन आया है उसके बारे में, और आपको ध्यान रखना प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन, ठीक है ना भाई, प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन एक्ट, ध्यान रखना प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन जो एक्ट है ये ध्यान रखना आपके आया था अठारह सौ सतहत्तर में, तो अठारह सौ सड़सठ में ध्यान रखना। तो आपको इनके बारे में भी पढ़ना है। अगला टॉपिक है ध्यान रखना है लाइब्रेरी की जो कमिटी है, कमिटी का मतलब होता है समिति, कमिटी एंड कह सकते हैं कमिटी एंड कमीशन, ठीक है ना भाई, कमिटी एंड कमीशन के लाइब्रेरी की कौन कौन से समितियां हैं, कौन कौन से आयोग हैं, चाहे वो राधा कृष्ण आयोग हो, कोठारी आयोग हो, और भी बहुत सारे केनियन समिति है, लाल समिति है, ऐसे बहुत सारे जो टॉपिक है इससे संबंधित हम आपको पढ़ना है आपको। फिर उसके बाद आपको ध्यान रखना है टाइप्स ऑफ यूजर, ठीक है ना भाई, टाइप्स ऑफ यूजर, जिसमें आप user education, user education and user studies आपको पढ़नी है, ध्यान रखना, ये भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो कहने का मतलब है और भी बहुत सारे छोटे मोटे जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट आपका जो पहला जो पार्ट है जिसका नाम है फाउंडेशन ऑफ library science, वहां पर आपको ये इन टॉपिक से आपको क्या करनी है भाई, शुरुआत करनी है। और अब हम बात करते हैं दोस्तों दूसरा जो पार्ट है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं ज्ञान संगठन। क्या कहते हैं दोस्तों? ज्ञान संगठन कहते हैं, ठीक है भाई। पहला पार्ट आपको समझ में आ गया, पुस्तकालय और सूचना विज्ञान का आधार। अब हम बात करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके जो तीन भाग होते हैं ध्यान रखना, कितने भाग होते हैं? तीन भाग। पहला होता है यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, पहला क्या होता है भाई? यूनिवर्स ऑफ नॉलेज। पहला भाग होता है यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, जिसको हिंदी में कहते हैं ज्ञान जगत। क्या कहते हैं दोस्तों? ज्ञान जगत। और दूसरा जो भाग होता है क्लासिफिकेशन। क्या होता है दोस्तों? क्लासिफिकेशन। अब क्लासिफिकेशन को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? वर्गीकरण कहते हैं। और तीसरा जो भाग होता है कैटालॉगिंग। क्या होता है दोस्तों? कैटालॉगिंग, जिसको हिंदी में कहते हैं सूचीकरण। क्या कहते हैं दोस्तों? सूचीकरण। तो ये सेकंड जो पार्ट है दोस्तों, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है और ऐसा कहा जाता है जिसने सेकंड पार्ट को अच्छी तरीके से पढ़ लिया, जिसके पास सेकंड पार्ट का अच्छा कंटेंट है, जिसको सेकंड पार्ट अगर वो समझ लेता है अच्छी तरीके से, तो मैं विश्वास दिलाता हूं कि वो आराम से लाइब्रेरियन बनने योग्य बन सकता है। तो ध्यान रखना, इसके ये तीन भाग होते हैं, ध्यान रखना। तो पहला भाग हम बात करते हैं वापस इसमें, पहला भाग है आपके universe of knowledge. Universe of knowledge का मतलब होता है ज्ञान जगत। क्या होता है दोस्तों? ज्ञान जगत। अब ज्ञान जगत के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है। अब ज्ञान जगत में सबसे पहले आपको ज्ञान जगत की विशेषता पढ़नी होगी। क्या पढ़नी होगी भाई? ज्ञान जगत की विशेषता, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं करेक्टरिस्टिक्स। दूसरा जो टॉपिक है ज्ञान जगत का स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है? संरचना। आपको ज्ञान जगत की क्या पढ़नी होगी? संरचना आपको पढ़नी होगी, ध्यान रखना। तीसरा आपको ध्यान रखना है ज्ञान जगत की संरचना है, उनके क्या प्रकार है, ज्ञान जगत की क्या संरचना है, उनके क्या प्रकार है, वो सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी। और उसके बाद हम सबसे इंपॉर्टेंट का बात करते हैं mode of formation of subject, मतलब विषय निर्माण की विधियां, ध्यान रखना। इसके अंदर टॉपिक में आता है विषय निर्माण की विधियां जो होती है, ये आपको टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। फिर इसके अंदर ध्यान रखना है टाइप्स ऑफ सब्जेक्ट, विषय के प्रकार, विषय के कितने प्रकार होते हैं, उनके क्या है, ये भी आपको पढ़ना होता है। फिर इसके अंदर आपका टॉपिक आता है mapping, mapping and classification scheme, कि जितने भी वर्गीकरण पद्धतियां हैं उसके अंदर उनको किस तरीके से मैप किया है, उनका चित्रांकन किस प्रकार से किया गया है, ये चीज हम किसमें पढ़ेंगे? यूनिवर्स ऑफ नॉलेज के अंदर पढ़ेंगे। फिर इसके बाद इसका जो दूसरा भाग आता है वो आता है क्लासिफिकेशन स्कीम, ध्यान रखना। क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन का मतलब ये होता है दोस्तों वर्गीकरण, ध्यान रखना। अब ध्यान रखना वर्गीकरण में पहला पॉइंट है आपको ध्यान रखना है, आपके कोर्स में 10 प्रकार की वर्गीकरण पद्धतियां हैं। कौन सी पद्धतियां हैं भाई? 10 प्रकार की वर्गीकरण पद्धतियां हैं, ठीक है भाई। अब 10 प्रकार की कौन कौन सी, जिसमें main important D D C, C C, यूडीसी, आईसी, ठीक है ना भाई, आईसी हो गया, एलसी हो गया, एससी हो गया। ये दस प्रकार के लगभग वर्गीकरण पद्धतियां हैं जिसका नॉलेज आपको इस कंपटीशन एग्जाम को फाइट करने के लिए होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है canon of, canon of classification और वर्गीकरण के जो उपसूत्र होते हैं वो उपसूत्र आपको पढ़ना होता है, ध्यान रखना, ठीक है ना। वर्गीकरण के जो उपसूत्र हैं वो अलग अलग लोगों ने अलग अलग उपसूत्र दिए। रंगानाथन ने तैंतालीस उपसूत्र दिए, जबकि डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने उनतीस उपसूत्र दिए थे। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद है स्पेसीज ऑफ क्लासिफिकेशन स्कीम। तो स्पेसीज का मतलब क्या होता है? प्रजातियां, ठीक है ना। वर्गीकरण की क्या प्रजातियां होती है उनके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर उसके बाद जो ट्रेंड जो होता है, ट्रेंड, ट्रेंड ऑफ क्लासिफिकेशन के वर्तमान में और कौन-कौन सी क्लासिफिकेशन स्कीम चल रही है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी होगी। फिर अगर हम बात करते हैं कोलन क्लासिफिकेशन की, इसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे टॉपिक आते हैं, चाहे वो फेज रिलेशन हो जिसे हमें कहते हैं दशा संबंध कह सकते हैं, चाहे वो कॉमन आइसोलेट हो, ठीक है ना भाई, चाहे वो, वो कॉमन आइसोलेट जिसे हम सामान्य एकल कहते हैं, ठीक है ना भाई। और भी जैसे डिवाइस है, डिवाइस के मतलब होता है विधियां, चाहे हम कह सकते हैं नोटेशन, नोटेशन का मतलब होता है अंकन। और भी बहुत सारे छोटे छोटे टॉपिक है, कम से कम क्लासिफिकेशन में पंद्रह टॉपिक्स हैं छोटे मोटे। कितने टॉपिक है दोस्तों? पंद्रह टॉपिक होते हैं क्लासिफिकेशन के अंदर, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं तीसरा, तीसरा जो पार्ट होता है, जो सेकंड पार्ट में, वो होता है कैटलॉगिंग। ध्यान रखना, ये कैटलॉगिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, जिसको हिंदी में हम कहते हैं सूचीकरण। क्या कहते हैं दोस्तों? सूचीकरण कहते हैं। तो सूचीकरण में पहला हो जाएगा टाइप्स ऑफ कैटलॉग। क्या हो जाएगा दोस्तों? टाइप्स ऑफ कैटलॉग हो जाएगा, कैटलॉग के जो प्रकार हो गए, ठीक है ना। उसके बाद इसके दो फॉर्म होते हैं, इनर फॉर्म और आउटर फॉर्म। कैटलॉग के जो दो फॉर्म होते हैं, बाह्य स्वरूप और आंतरिक स्वरूप होते हैं। ये भी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और कैटलॉगिंग के अंदर हम सबसे पहले पढ़ेंगे ट्रिपल सी। ट्रिपल सी के अंदर बहुत सारी चीजें हम पढ़नी होती हैं। फिर उसके बाद हम पढ़ते हैं ए सी आर वन, ध्यान रखना ए सी आर वन, और अगला जो टॉपिक होता है ए ए सी आर टू हम पढ़ते हैं। फिर इसके अंदर हम पढ़ेंगे सी सी एफ, क्या पढ़ेंगे? सी सी एफ। फिर हम उसके अंदर पढ़ते हैं मार्क, मार्क ट्वेंटी वन हम पढ़ते हैं। फिर इसके अंदर हम पढ़ते हैं आपके एफ आर बी आर, ठीक है ना, एफ आर बी आर हो गया, I S B D हो गया, ठीक है ना भाई। कम से कम आपके कैटलॉगिंग में छोटे मोटे मिलाकर आपके कम से कम बारह टॉपिक्स होते हैं। कितने टॉपिक्स होते हैं दोस्तों? बारह टॉपिक्स होते हैं। ये आपको कैटलॉगिंग के अंदर पढ़ना पड़ता है। तो इस प्रकार से आपका क्या होगा ये दोस्तों, कैटलॉगिंग हो जाएगा। तो कुल मिला के आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, सेकंड पार्ट है, ठीक है ना।
अब हम बात करते हैं थर्ड पार्ट, जिसको हिंदी में कहते हैं मैनेजमेंट ऑफ लाइब्रेरीज, पुस्तकालय प्रबंधन के बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए, पुस्तकालय प्रबंधन के बगैर हम बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले टॉपिक यही आता है कि डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट, के प्रबंधन की क्या परिभाषा होती है, ध्यान रखना, ठीक है ना। क्या आएगा, प्रबंधन की क्या परिभाषा, तो अलग-अलग लोगों ने प्रबंधन की परिभाषा दी है। दूसरा होगा प्रबंधन के सिद्धांत। सिद्धांत का मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल का मतलब होता है सिद्धांत, प्रबंधन के क्या सिद्धांत होते हैं। तीसरा हो जाएगा प्रबंधन के, के फंक्शन। फंक्शन का मतलब होता है कार्य, के लाइब्रेरी मैनेजमेंट के क्या कार्य होते हैं उनके बारे में भी हम इसको पढ़ना पड़ता है। फिर हम बात करते हैं इसके अंदर और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होता है। क्या होता है दोस्तों, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होता है। अब आपको ध्यान रखना प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के अंदर कौन-कौन से टॉपिक आते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, जिसके अंदर हम ध्यान रखना पहला टॉपिक पढ़ेंगे एस डब्ल्यू ओ टी, ठीक है ना, फिर इसके अंदर एन ई एस टी, फिर इसके अंदर ध्यान रखना पी आर टी, फिर इसके अंदर हम पढ़ेंगे सी पी एम। ये जो टॉपिक होते हैं ये किससे संबंधित होते हैं दोस्तों, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट से संबंधित होते हैं। फिर आपका ध्यान रखना है T Q M. T Q M का मतलब होता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। ये आपको मैनेजमेंट के अंदर ये सारी जो टॉपिक है ये आपको पढ़ना। वैसे मैनेजमेंट बहुत ज्यादा छोटा टॉपिक है, ध्यान रखना, आराम से ज्यादा पूरे अगर मैनेजमेंट अगर हम पढ़ते हैं मुश्किल से चार तीन सौ से चार सौ क्वेश्चन बनते हैं, इससे ज्यादा क्वेश्चन आपके नहीं बन सकते हैं। फिर उसके बाद छठा टॉपिक है एमबीओ। एमबीओ का मतलब होता है management by objective, management by objective. ये क्या हो गया भाई, ये एमबीओ टॉपिक हो गया। उसके बाद आपको ध्यान रखना है जितने भी लाइब्रेरी सेक्शन होते हैं, ठीक है ना भाई, लाइब्रेरी सेक्शन बने हुए होते हैं, ठीक है ना भाई, जो है टेक्निकल सेक्शन हो गया, क्लासिफिकेशन सेक्शन हो गया, कैटलॉगिंग सेक्शन हो गया, ये सारे जो ध्यान रखना है आपके क्या होंगे भाई, मैनेजमेंट के अंदर होंगे। फिर उसके बाद ध्यान रखना है लाइब्रेरी बजट, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई। तो अलग-अलग प्रकार के जो बजट होते हैं तो उन बजट के बारे में भी हमें मैनेजमेंट के अंदर आपको पढ़ना है दोस्तों। तो अलग-अलग प्रकार के जो बजट है उन बजट के बारे में भी हमें इसके अंदर पढ़ने पड़ेंगे। तो और भी बहुत सारे छोटे-छोटे जो टॉपिक होते हैं मैनेजमेंट के अंदर, और सबसे छोटा टॉपिक मैनेजमेंट ही माना जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद चौथा जो भाग होता है वो होता है आपके इंफॉर्मेशन सोर्स या सर्विसेज। तो इसके अंदर आप एक प्लस कर देना रेफरेंस सोर्स एंड सर्विस, एक ये भी टॉपिक आता है, रेफरेंस सोर्स and service. इस टॉपिक के अंदर सबसे पहले तो आपको ये चीज क्लियर करनी होगी कि इंफॉर्मेशन सोर्स क्या होता है और संदर्भ सोर्स क्या होता है। देखो इसके अंदर चार चीजें हैं। देखो ये तो हो गया सूचना स्रोत, ये तो हो गया सूचना स्रोत, और दूसरा इसी के अंदर होता है सूचना सेवा। क्या होता है दोस्तों? सूचना सेवा हो गई। नीचे ध्यान रखना रेफरेंस सोर्स, ये तो हो गया आपके चार टॉपिक होते हैं। संदर्भ स्रोत क्या होता है? संदर्भ स्रोत। और दूसरा जो टॉपिक होता है आपके संदर्भ सेवा। क्या होता है भाई? संदर्भ सेवा। ये चौथा जो टॉपिक है, ये चीज आपको सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। इसमें बच्चों को ये नहीं पता चलता है कि संदर्भ स्रोत की बात हो रही है कि सूचना स्रोत की बात हो रही है, संदर्भ सेवा की बात हो रही है या संदर्भ स्रोत की बात हो रही है। तो चौथा जो पार्ट है ना भाई, इसके अंदर ये चार भाग है। पहला भाग है सूचना स्रोत और दूसरा भाग है आपके सूचना सेवा, तीसरा भाग है रेफरेंस सोर्स संदर्भ स्रोत, और ये तीसरा भाग है, और ये चौथा भाग है संदर्भ सेवा। सूचना स्रोत, सूचना सेवा, संदर्भ स्रोत और संदर्भ सेवा, ये जब तक क्लियर नहीं होगा स्टूडेंट को पता नहीं चलेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंफॉर्मेशन सोर्स की। क्या बात करते हैं दोस्तों? इंफॉर्मेशन सोर्स, सूचना जो स्रोत है। तो ध्यान रखना है सूचना स्रोत के आपको क्या करना है भाई, टाइप्स, तीन तरह के टाइप्स होते हैं। प्राइमरी, प्राइमरी हो गया, सेकेंडरी हो गया, तृतीयक हो गया, ये आपको ध्यान आपको रखना होता है। फिर उसके बाद आपको ध्यान रखना है रेफरेंस सोर्स, ठीक है ना भाई, रेफरेंस सर्विस या सोर्स। तो रेफरेंस सोर्स के जो है इनके भी आपको क्या पढ़ने हैं भाई, टाइप्स आपको इसके अंदर पढ़ने होते हैं, ध्यान रखना। तो इस संदर्भ सोर्स के अंदर भी अलग अलग प्रकार होते हैं और सं, और, और जो क्या कह सकते हैं भाई, संदर्भ स्रोत के भी प्रकार होते हैं और सूचना स्रोत के भी बहुत सारे इसके अंदर प्रकार होते हैं। फिर उसके अंदर ध्यान रखना छोटे छोटे आते हैं ज्योग्राफिकल सोर्स, ध्यान रखना ज्योग्राफिकल सोर्स। ज्योग्राफिकल सोर्स का मतलब क्या होता है? ज्योग्राफिकल सोर्स का मतलब ये होता है भौगोलिक स्रोत, ठीक है ना भाई। भौगोलिक स्रोत के अंदर ध्यान रखना है गजट आता है, गजेटियर आता है, ये भौगोलिक सोर्स के अंदर आता है, ध्यान रखना, ठीक है ना। उसके बाद आपको ध्यान रखना है इसमें आपको टॉपिक पढ़ना है बिब्लियोग्राफी। क्या पढ़ना है भाई? बिब्लियोग्राफी, जिसके अंदर हम पढ़ते हैं I N B and B N B. क्या पढ़ते हैं दोस्तों? I N B और बी एन बी हम पढ़ते हैं। फिर आपको पढ़ना होता है डायरेक्टरीज। डायरेक्टरीज का मतलब होता है निर्देशिका।
क्या होता है भाई? निर्देशिका। और निर्देशिका के भी बहुत सारे ऐसे छोटे मोटे जो पार्ट होते हैं, निर्देशिका क्या होती है, निर्देशिका के क्या प्रकार होते हैं, ये सारी चीजें आपको इसके अंदर पढ़ना पड़ता है। तो कहने का मतलब ये भी हो गया। फिर आपको ध्यान रखना इसके अंदर पढ़ना पड़ता है डॉक्यूमेंट्री। ठीक है भाई, क्या पढ़ना पड़ता है? डॉक्यूमेंट्री। तो डॉक्यूमेंट्री, डॉक्यूमेंट्री और नॉन डॉक्यूमेंट्री ये दो प्रकार के होते हैं, ये भी आपको इसके अंदर पढ़ना होता है। तो कहने का मतलब ये है कि अलग-अलग लोगों के द्वारा इसके अंदर, सॉरी, अलग-अलग टॉपिक जो है रेफरेंस सर्विस में अलग होते हैं, इंफॉर्मेशन सोर्स में अलग होते हैं, और भी बहुत सारी ऐसी जो चीजें होती हैं हमें इसके अंदर पढ़नी पड़ती हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बायोग्राफिकल है और भी ये सारी चीजें। तो चौथा पार्ट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको अलग-अलग पार्ट मैंने बता दिया आपको। इसके अंदर चार भाग होते हैं, इन चारों भागों को आपको अलग से समझना होगा। ठीक है दोस्तों, और लास्ट पांचवा और जो अंतिम पार्ट होता है जो होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इसको दो भागों में अगर हम बांटते हैं तो पहला भाग होता है बेसिक कंप्यूटर। क्या होता है दोस्तों? बेसिक कंप्यूटर होता है। अब बेसिक कंप्यूटर का मतलब क्या होता है? इसमें पहले तो definition of computer, definition of computer, computer की क्या परिभाषा है, ठीक है ना भाई। दूसरा जो होता है टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, के कंप्यूटर के क्या प्रकार होते हैं, क्या होता है भाई, कंप्यूटर के क्या प्रकार होते हैं। तीसरा जो है इसके अंदर होता है फाइव जनरेशन, कंप्यूटर की जो पांच पीढ़ियां होती हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे फाइव जनरेशन। चौथा होता है इनपुट या output device, input output device ध्यान रखना, इनपुट और आउटपुट डिवाइस होता है। और पांचवा होता है टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, ठीक है ना भाई, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर ध्यान रखना। तो पांचवा क्या हो जाएगा, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। छठा हो गया OSI मॉडल, ध्यान रखना इसके अंदर हमें OSI मॉडल भी पढ़ना पड़ता है। तो बेसिक कंप्यूटर के अंदर हम एक तो चीज पढ़ेंगे सबसे पहले, और फिर हम बात करते हैं इस कंप्यूटर के अंदर सातवां जो होता है वो होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। कंप्यूटर हम उनके क्या पढ़ेंगे हम, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। कौन कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है उनमें हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ते हैं दोस्तों कंप्यूटर में सात आठवां जो होता है टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। क्या पढ़ते हैं हम, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर के क्या प्रकार होते हैं, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, या फिर हम कह सकते हैं हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर जो होते हैं ये हम बेसिक कंप्यूटर के अंदर पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं भाई, बेसिक कंप्यूटर के अंदर। फिर उसके बाद हम पढ़ते हैं कंप्यूटर नेटवर्क।
क्या पढ़ते हैं दोस्तों? कंप्यूटर नेटवर्क पढ़ते हैं। नेटवर्क कितने प्रकार के होते हैं, क्या क्या यूज होता है उसके अंदर हम पढ़ते हैं। फिर हम पढ़ते हैं टोपोलॉजी, ठीक है ना भाई। टोपोलॉजी आपको समझ में आ गया, स्टार टोपोलॉजी, स्टार हो गया, बस हो गया, ये सब हम इसके टोपोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं। फिर हमें पढ़ना होता है types of network. Types of network का मतलब होता है लैन हो गया, मैन हो गया, ठीक है ना भाई। तो ये छोटे छोटे टॉपिक होते हैं कंप्यूटर के अंदर। छोटे मोटे टॉपिक मान लीजिए आप कम से कम पंद्रह टॉपिक होते हैं, तो छोटे मोटे कम से कम पंद्रह से पंद्रह से बीस टॉपिक ऐसे छोटे मोटे होते हैं। तो कंप्यूटर को पढ़ने के लिए आपको कंप्यूटर को बहुत ज्यादा विस्तार से पढ़ने के लिए आपको एक एक टॉपिक को आराम से आपको क्लास लेनी पड़ेगी, ताकि आपको पता चले कि भाई नेटवर्क क्या होता है, टाइप्स ऑफ नेटवर्क क्या होता है, ये सारी चीजें आपको हम पता लगेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसके अंदर दो भाग होते हैं। पहला भाग हो गया आपके बेसिक कंप्यूटर, दूसरा जो होता है वो होता है आपके लाइब्रेरी ऑटोमेशन। ठीक है ना भाई, दूसरा जो होता है आपके लाइब्रेरी ऑटोमेशन। तो लाइब्रेरी ऑटोमेशन के अंदर आपको सबसे पहले आपको पढ़ना होता है डिजिटल लाइब्रेरी। क्या पढ़ना पड़ेगा? डिजिटल लाइब्रेरी क्या होती है। दूसरा आपको पढ़ना पड़ेगा वर्चुअल लाइब्रेरी। क्या पढ़ना पड़ेगा दोस्तों? Virtual library. तो ऑटोमेशन का भी आपसे कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि डिजिटल लाइब्रेरी क्या होता है और वर्चुअल लाइब्रेरी क्या होता है, इन चीजों के बारे में भी आपसे हमेशा पूछा जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद होता है कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर। ठीक है ना भाई, फिर उसके बाद आता है आपके content management software, content management software. ठीक है ना भाई, कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर हो गया। फिर उसके बाद आता है डिजिटल लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर। ठीक है ना, डिजिटल लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर क्या होता है वो सारी चीजें आपको इसके अंदर पढ़नी है। जैसे क्यू आर कोड क्या होता है, ठीक है ना भाई, क्यू आर कोड हो गया, आर एफ आई डी हो गया, ये सारे जो है ना ये ऑटोमेशन के अंदर आता है, डिजिटल लाइब्रेरी के अंदर आता है। ठीक है ना, सी एम एस सॉफ्टवेयर क्या होता है, ठीक है ना भाई, आपके ध्यान रखना है सी एम एस सॉफ्टवेयर क्या होता है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो बहुत सारे ऐसे जो टॉपिक होते हैं जो लाइब्रेरी ऑटोमेशन के अंदर आता है, तो लाइब्रेरी ऑटोमेशन भी आपको अच्छी तरीके से पढ़ना होगा, ध्यान रखना, ठीक है ना, आपको अच्छे तरीके से पढ़ना होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये आपका जो पांच प्रकार का पांच रजिस्टर मेंटेन इसलिए करने के लिए कह रहा हूं ताकि एक रजिस्टर के अंदर एक पार्ट पूरा होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। तो ज्यादा आपको डरने की नहीं है। तो पांच रजिस्टर अलग से मेंटेन करोगे ना, तो मैं आपको बता रहा हूं, जब आप एक बार लिखोगे और उसको जब आप बार बार याद करोगे तो मजा आ जाएगा और library science बहुत ज्यादा इजी आपको महसूस हो रही है। तो library science में आपको ज्यादा जो है टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अभी तक हमने आपको पांच प्रकार के जो पार्ट है उन पार्ट के अंदर हम छोटे छोटे टॉपिक के बारे में हमने आपको चर्चा की है। अब मैं आपको लास्ट में आपको ये बताना चाहता हूं कि सफलता के आधार क्या है। तो सफलता का आधार है पहला जो है नोट्स मेकिंग। ध्यान रखना आपको नोट्स आपको बनाना है, ठीक है ना। क्या बनाना है दोस्तों आपको? आपको नोट्स बनाना है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। सबसे इंपॉर्टेंट है आपको नोट्स बनाना। मैं बार बार नोट्स बनाने के लिए क्यों कह रहा हूं पता आपको? क्योंकि एक चीज आपको दिमाग में रखना, मैं बार बार नोट्स बनाने के लिए इसलिए कह रहा हूं कि पूरे इंडिया में ऐसी कोई किताब नहीं है जिसके अंदर 100% संपूर्ण सिलेबस के हिसाब से मैटर है। ऐसी कोई किताब नहीं है जिसके अंदर हर एक सिलेबस के हिसाब से पूरा कंटेंट दिया हुआ है। ऐसे library science के अंदर किताब नहीं है। इसलिए मैं आपको अभी से एक आदत डलवाना चाहता हूं कि अगर आपको नोट्स बनाने की जो अगर तरीका, अगर आपके अंदर एक नोट्स बनाने की जो हैबिट अगर आपके अंदर डेवलप हो जाएगी तो आपको Librarian बनने से पूरी दुनिया, कोई भी दुनिया, कोई कोई दुनिया नहीं रोक सकती है। क्योंकि जब आप Librarian जब आप Librarian बनने की तैयारी करोगे तो जब आप पहला पार्ट का नोट्स अलग रजिस्टर बनाओगे, दूसरे पार्ट में अलग बनाओगे, तीसरे पार्ट में अलग, चौथे पार्ट का अलग, पांचवें पार्ट का अलग अलग पांच रजिस्टर आप बनाओगे, तो जब आप पढ़ना शुरू करोगे तो आपके सामने बहुत सारे नए नए सवाल आएंगे। तो जब भी आपके सामने कोई नया सवाल आएगा तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि ये जो सवाल है कौन से टॉपिक का है और कौन से पार्ट का है। जिस दिन आपको ये पता चल जाएगा, पता चल जाएगा कि मेरे सामने आप, मेरे सामने ये सवाल पड़ा है और ये सवाल मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है और ये सवाल मेरे लिए नया है, तो जिस दिन आपको सवाल देखकर ये पता चल जाएगा ये सवाल कौन से टॉपिक का है और कौन से पार्ट का है, उस दिन समझ जाना कि आप Librarian बनने योग्य हो चुके हो। ये ध्यान रखना आपको। जिस दिन ये फर्क आपको पता चल जाएगा, सवाल देखकर आपको पता चल जाएगा, ये पता चल जाएगा कि ये कौन से टॉपिक का सवाल है और कौन से पार्ट का है, तब समझ लीजिएगा आप जो है Librarian बन जाओगे। तो ये इसलिए मैं बार बार आपको नोट्स बनाने के लिए कह रहा हूँ। तो बार बार नोट्स बनाने के लिए इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों, अगर आपको सारा जो कंटेंट है एक रजिस्टर के अंदर होगा तो आपको रिवीजन करने के लिए आसानी हो जाएगी। अगर आपको पढ़ते समय कहीं भी अगर आप ऑनलाइन यूट्यूब पे टेस्ट सीरीज देख टेस्ट सीरीज देख रहे हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हो और आपको लगता है कि यार ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को उतारोगे कहाँ पर, उस क्वेश्चन को लिखोगे कहाँ पर? अगर प्रॉपर नोट्स बने हुए होंगे, प्रॉपर रजिस्टर होगा था कि ये सवाल मैंने पहली बार देखा मैंने, जैसे मान लो कई बार कोई यूट्यूब पर मैं क्विज कराता हूँ, ठीक है ना भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करवाता हूँ और वहां से कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल गया तो उस क्वेश्चन को लिखने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, एक प्रॉपर प्रॉपर एक मटेरियल लिखने की जगह होनी चाहिए। और प्रॉपर मटेरियल लिखने की जगह होती है वो आपके पांच रजिस्टर। क्या होता है भाई, पांच रजिस्टर। रंगानाथन ने पांच सूत्र बताया थे library science के। मैं आपको सफल होने के लिए आपको जो है पांच रजिस्टर लाना है। तो नोट्स बनाने के लिए आपको ध्यान रखना है पांच अलग अलग रजिस्टर, ठीक है ना भाई, पांच अलग अलग रजिस्टर आपको मार्केट से लाने हैं। पांच रजिस्टर की बात क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि आपके library science में librarian बनने के लिए पांच पार्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे। अगर आपको पांच पार्ट आपको याद है, पांच पार्ट अगर आप पढ़ सकते हो तो आप librarian बन जाओगे। तो पांच रजिस्टर से और पांच रजिस्टर में अलग अलग पार्ट के आपको रजिस्टर बनाना है, क्योंकि एग्जाम से एक महीना पहले ये चीज ध्यान रखना है, एग्जाम से एक महीना पहले, एग्जाम से एक महीना पहले आपके जो ये रजिस्टर होंगे, एक महीने पहले आपके अगर ये रजिस्टर होंगे तो यही रजिस्टर आपके सच्चे मित्र होंगे, ध्यान रखना। रोज एक पार्ट का रिवीजन करोगे तो पांच दिन के अंदर पांच पार्ट रिवाइज हो जाएंगे। महीने में तीस दिन होते हैं दोस्तों, तो महीने में छह बार रिवीजन होगा। इसका मतलब हर एक टॉपिक को आप छह बार पढ़ोगे। तो सबसे पहला आधार होता है नोट्स बनाना। और एक चीज हमेशा ध्यान रखना है, कई बार विद्यार्थी मुझे कहते हैं कि सर आप अपने ऐप के अंदर ये जो पीडीएफ है वो पीडीएफ मुझे आप क्या कर दीजिए, आप पीडीएफ मुझे दे दीजिए प्रिंट आउट निकालने के लिए। दोस्तों प्रिंट आउट आप सोच रहे हो कि भाई प्रिंट आउट निकाल लूं मैं और उसके ऊपर हाईलाइटर में हाईलाइटर चलाकर मैं सफलता प्राप्त कर लूंगा, ये कभी भी संभव नहीं हो सकता, ध्यान रखना। पीडीएफ निकाल के मैं हाईलाइटर से पढ़ लूंगा, हाईलाइटर से कभी जो है कभी जो है जीत नहीं हो सकती है। जब तक आप अपने हाथों से नोट्स नहीं बनाओगे तब तक आप कभी भी इस library science में librarian बन ही नहीं सकते। ये मेरा आपसे जो है, ये मेरा आपसे सलाह है, सुझाव है, ध्यान रखना। फिर से मैं कह रहा हूं आपको, मेहनत तो करनी पड़ेगी, लाइब्रेरी इतना इजी, मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि आप सब लोगों ने 90 परसेंट स्टूडेंट ने, सब लोगों ने डिस्टेंस एजुकेशन यूनिवर्सिटियों से आपने डिग्री और डिप्लोमा प्राप्त किया है, इसलिए मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी। हाँ, डिग्री डिप्लोमा आपको आसानी से मिल गया है, ये मैं जानता हूं आपको, लेकिन कंपटीशन एग्जाम एक अलग लेवल का होता है और कंपटीशन एग्जाम लेवल में वही सफल होगा जिसकी लगातार सीटिंग है। सफल कंपटीशन एग्जाम में वही सफल होगा जो लगातार बैठ सकता है और बैठकर जिसको ये पेन चलाने की आदत है, बार बार लिखने की आदत है। अगर आप छह घंटे पढ़े, अगर छह घंटे पढ़ते समय अगर आपके पास पेन लिखने की अगर आपके पास आदत है, ये अगर हैबिट है, तो ही आप लाइब्रेरियन बन सकते हैं। बाकी सब टाइम पास कर रहे हैं, कोई मतलब नहीं है, फालतू का टाइम पास कर रहे हैं और कोई मतलब नहीं है। तो लाइब्रेरियन, और एक चीज सोचिए, अगर आप मान लीजिए, अगर आप मेरे से ऑफलाइन पढ़ने के लिए मान लो जोधपुर आते हो, तो ऑफलाइन की फीस है हमारी पंद्रह हजार रुपये। कितनी फीस है? पंद्रह हजार रुपये। फिर आपका रहना, खर्चा करना, ये सारी चीजें, तो आपको कम से कम दो महीने का कोर्स है। अगर आप जोधपुर आकर पढ़ते हो तो जोधपुर आकर पढ़ने में रहना, खाना पीना, तो दो महीने में आपका खर्चा कितना बैठेगा? चालीस हजार रुपये आपका खर्चा बैठेगा, क्योंकि दो महीने में आपका कोर्स होगा, पंद्रह हजार रुपये लगेगा। पंद्रह हजार रुपये आपका जो और खाना पीना रहने की सुविधा होगी तीस हजार, और दस हजार रुपये आपका अलग का खर्चा हो जाएगा, चालीस हजार। तो चालीस हजार रुपये अगर आप मेरे से ऑफलाइन पढ़ने के लिए आओगे, ध्यान रखना, तो कोई भी विद्यार्थी ऑफलाइन पढ़ने के लिए जाता है तो उसको चालीस हजार रुपये खर्चा होता है। लेकिन मैं आपको घर बैठे, घर बैठे आपको सिर्फ दो हजार रुपये में आपको घर बैठे वही ऑफलाइन में जो कंटेंट देता हूं वही आपको मैं ऑनलाइन में कंटेंट दे रहा हूं। कहाँ आपको चालीस हजार रुपये खर्च होते हैं और कहाँ सिर्फ दो हजार के अंदर आपका जो पूरा सिलेबस है घर बैठे आपको मैं दे रहा हूं ऑनलाइन स्कूल इंडिया के माध्यम से। इससे अच्छा क्या है, अड़तीस हजार रुपये बच गए आपको। कितने? अड़तीस हजार रुपये बच गए। जो मैं ऑफलाइन में दो महीने में कोर्स करवाता हूं, अगर आप चाहते हो तो ध्यान रखना दोस्तों, वो आप अगर चाहते हो तो ध्यान रखना है पैंतीस दिन में घर बैठे में कोर्स कर सकते हो। तो ध्यान रखना है पांच पार्ट का, ये पांच पार्ट का जो कोर्स है, पूरा जो कोर्स है, पांचों भागों का जो पूरा कोर्स है वो सिर्फ सत्तर घंटे का है। कितने घंटे का है दोस्तों? सत्तर घंटे का है। अगर कोई विद्यार्थी डेली का दो घंटा पढ़ता है, कितना घंटा पढ़ता है? दो घंटा पढ़ता है। अगर कोई विद्यार्थी डेली का दो घंटे पढ़ता है तो ध्यान रखना है वो पैंतीस दिन के अंदर पूरा कोर्स कर सकता है। कितने दिन के अंदर? थर्टी फाइव डेज। अगर वो रोज के दो घंटा भी पढ़ता है तो पैंतीस दिन के अंदर वो पूरा कर सकता है। तो पूरा कोर्स मात्र कितने घंटे का है? सिर्फ सेवेंटी घंटे का। कितने घंटे का है भाई? सेवेंटी घंटे का।
तो सफलता का पहला आधार है भाई नोट्स बनाइए। क्या बनाइए दोस्तों? नोट्स बनाइए। और सफलता का दूसरा जो आधार है, ठीक है ना भाई, दूसरा जो आधार है वो आधार है भाई आपके रिवाइज अगेन एंड अगेन, ठीक है ना भाई, रिवाइज अगेन एंड अगेन, बार बार रिवाइज कीजिए, आपको ध्यान रखना। तो बार बार रिवाइज करने से क्या फायदा है कि पहली बार जब आप रिवाइज करोगे तो 20% याद होगा, दूसरी बार रिवाइज करोगे 40% याद होगा, तीसरी बार रिवाइज करोगे 60% याद होगा, और चौथी बार रिवाइज करोगे 80% और पांचवी बार रिवाइज करोगे तो आपको 100% याद हो जाएगा। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ, ध्यान रखना, जितना ज्यादा रिवाइज करोगे उतना ज्यादा आपको याद होगा। और तीसरा जो आधार है दोस्तों आपके, और तीसरा जो आधार है वो आपका है give test again and again, ठीक है ना भाई, give test again and again, bar bar test दीजिए। जैसे मान लीजिए आपने कोई टॉपिक पढ़ा है, ठीक है ना भाई, आपने मान लीजिए टॉपिक पढ़ा है आईएलए, इंडियन लाइब्रेरी एसोसिएशन, तो आईएलए टॉपिक आपने पहले क्या किया, नोट्स बना लिया। नोट्स बनाने का मतलब होता है लिख लिया आपने। दूसरा क्या है भाई, आपने रजिस्टर से, दूसरा स्टेप है रजिस्टर से आपने क्या कर लिया, आईएलए टॉपिक का क्या कर लिया, रिवाइज कर लिया। अब रिवाइज करने के बाद को आप अपने आप को मूल्यांकन करना है कि आईएलए के मैंने कम से कम 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए हैं। टेस्ट में कितने दिए हैं भाई, 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए हैं। तो 40 आईएलए के मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए। तो रिवाइज करने के बाद तीसरा टॉपिक होता है टेस्ट दीजिए। उसी टॉपिक के नीचे आप टेस्ट दीजिए। अब 40 में से आपके मान लीजिए 45 सवाल सही हुए, जो 5 क्वेश्चन गलत हुए हैं उन गलत क्वेश्चंस को आप उस जो 40 क्वेश्चन का टेस्ट दिया, मान लीजिए 40 में से 45 सही हो गए, जो क्वेश्चन 5 गलत हो गए उन 5 क्वेश्चन को जो वापस रजिस्टर में खोलिए और रजिस्टर में खोलकर उन 5 क्वेश्चन को स्टार लगा दीजिए। क्या लगा दीजिए? स्टार लगा दीजिए। स्टार लगाने से यह पता चल जाएगा, जब आप दूसरी बार रिवीजन करोगे तो आपको यह पता चल जाएगा, स्टार लगाने से यह पता चल जाएगा कि पिछली बार टेस्ट में मेरे ये 5 सवाल क्या हो गए, गलत हो गए थे। तो दूसरी बार जब आप रिवाइज करोगे तो उन 5 सवालों पर आप ज्यादा दिमाग, आपका जो आप उन 5 जो गलत सवाल हुए थे पहली बार टेस्ट देने से, तो दूसरी बार टेस्ट दोगे आप, दूसरी बार रिवीजन करोगे तो आपका जो दिमाग है उन 5 सवाल पर जाएगा जहां पर आपने स्टार लगाया है। तो दूसरी बार आपको ये 100% याद हो जाएंगे। यही तरीका होता है सफलता का, इसके अलावा कोई दूसरा तरीका नहीं है। क्योंकि मैंने खुद ने library science में बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया है। मैंने हर बहुत सारे 20 कंपटीशन एग्जाम दिए, हर कंपटीशन एग्जाम को पेपर को देखता था, सफल बाद में हुआ, थोड़ा लेट हुआ, लेकिन मैंने कंपटीशन एग्जाम देने से बहुत सारी नई चीजें सीखी है। कैसे पढ़ना है, कैसे पेपर को अटेंड करना है, किस टॉपिक को ज्यादा ध्यान देना है, ये सारी चीजें मैंने सीखी है। उसी अनुभव से आज आपके सामने मैं खड़ा हूं और आज इसी अनुभव को आप लोग मुझे पसंद कर रहे हैं, आप लोग मुझे प्रेम दे रहे हैं, प्यार दे रहे हैं, इसके लिए मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। आप लोगों के प्रेम और स्नेह से आज हम इंडिया, इंडिया पूरे भारत में हमारा जो नंबर टू चैनल बन चुका है और ये वो सभी आप लोगों के प्रेम की वजह से। और मेरे इस क्लास के माध्यम से कहना चाहता हूं कि दोस्तों, मैंने तो बहुत ज़्यादा मेहनत की है, मुझे कोई गाइड करने वाला नहीं था, मुझे कोई मार्गदर्शन देने वाला नहीं था, इसलिए मुझे इतना समय लगा। हो सकता है कि ईश्वर ने मुझे बहुत ज़्यादा समय दिया है कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रगल करो ताकि आने वाले समय में आप लोगों को मैं क्या कर सकता हूँ, मार्गदर्शन दे सकूं। शायद ईश्वर ने मुझे आज एक अवसर दिया है, उस अवसर को लेकर मैं आज आपके सामने आया हूँ। ठीक है ना दोस्तों। बाकी दुनिया में बहुत सारे लोग पढ़ाते हैं, यूट्यूब में बहुत सारे टीचर पढ़ाते हैं, उन टीचर से भी पढ़िए, मेरा वीडियो भी देखिए। जिस टीचर की भाषा पसंद आती है उस टीचर से आप बिल्कुल हमेशा पढ़िए, उसका कोर्स लेकर पढ़िए। देखो, एक तो आप यूट्यूब पे पढ़ते हो और दूसरा आप कोर्स लेकर पढ़ते हो। यूट्यूब और कोर्स लेने में यह है कि यूट्यूब पे पूरा सिलेबस नहीं पढ़ाया जा सकता है, ठीक है ना। यूट्यूब पे सिर्फ दस परसेंट पढ़ा सकते हैं, पंद्रह परसेंट पढ़ा सकते हैं, बीस परसेंट पढ़ा सकते हैं, लेकिन ऐप के अंदर क्या होता है, पूरा कंटेंट होता है, टॉपिक वाइज कंटेंट होता है, पार्ट वाइज कंटेंट होता है, एक एक टॉपिक का वीडियो, एक एक टॉपिक का पीडीएफ, एक एक टॉपिक का टेस्ट होता है। इससे क्या होता है कि आपको एक सही तरीके से एक ही जगह पर ये सारी चीजें मिल जाती हैं। तो देखिए, आप ऑफलाइन, ऑफलाइन अगर मेरे पास पढ़ने आओगे तो आपका चालीस हजार रुपए का खर्चा बैठता है। आपको घर बैठे सिर्फ bihar librarian दो हजार रुपए में आपको घर बैठे आपको सारा कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं दोस्तों। तो सफलता के कितने आधार हैं भाई? तीन आधार है। नोट्स बनाओ, टेस्ट दो और बार बार रिवीजन कीजिए आप, ठीक है भाई। अगला जो है, अगला सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि आपको ध्यान रखना है, सब सर याद नहीं होता library science के। तो याद नहीं होने का कारण क्या है? पहला कारण यह है कि आप, पहला कारण है कि आप सभी लोगों ने डिस्टेंस एजुकेशन से कोर्स किया है। किससे कोर्स किया है भाई? डिस्टेंस एजुकेशन यूनिवर्सिटी से कोर्स किया है, इसके वजह से आपको library science का कोई नॉलेज नहीं होता है। दूसरा याद नहीं होने का कारण है कि आपके पास प्रॉपर नोट्स नहीं बनना, बनना, ठीक है ना, प्रॉपर नोट्स नहीं बनाते हो, इसलिए आपको है जो है आपको याद नहीं होता है। तीसरा, आप कभी भी सिलेबस को एनालिसिस नहीं करते हो, सिलेबस को एनालिसिस नहीं करते हो, इसकी वजह से आपको याद नहीं होता है। चौथा, आप जो है बार बार रिवीजन नहीं करते हो। चौथा क्या है भाई? बार बार रिवीजन नहीं करते हो, ठीक है ना, नहीं करते हो, इसकी वजह से आपको याद नहीं होता है। पांचवा, आप बार बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस नहीं निकालते हो, आप बार बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस नहीं निकालते हो, ध्यान रखना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या फिर हम कह सकते हैं टेस्ट नहीं देते हो, इसलिए आपको याद नहीं होता है। और छठा, आपको अच्छा, आपका कोई अच्छा गाइडेंस देने वाला नहीं मिला अभी तक आपको, ठीक है ना भाई। गाइडेंस का मतलब होता है मार्गदर्शन देने वाला। आपको एक अच्छा मार्गदर्शन आपको नहीं मिला है कि library science को कैसे पढ़ा जाए, ठीक है ना। मार्गदर्शन नहीं मिलने की वजह से, नहीं मिलने की वजह से आपको ये सारी चीजें याद नहीं होती है। तो क्योंकि, क्योंकि एक तो आपको डिस्टेंस एजुकेशन से क्या हुआ है, आपको सिलेबस नहीं पता होता है, नोट्स कैसे बनाएं, रिवीजन कैसे करें, टेस्ट कैसे दें, और आपको कोई अच्छा मार्गदर्शन नहीं मिलने की वजह से आपको ये सारी चीजें समस्या होती हैं। अगर आप इन चीजों को पॉजिटिव ले लोगे, जिस दिन जिस दिन अच्छे से नोट्स बना लोगे, अच्छे से रिवीजन करोगे, अच्छे से टेस्ट दोगे, एक अच्छे गाइडेंस के रूप में आप किसी को पकड़ लोगे और एक अच्छे कोर्स के साथ अगर आप शुरू करोगे, तो मैं बता रहा हूं, आपको विश्वास दिलाता हूं, दो महीने के बाद जो है आपको क्या हुआ है, दो महीने के बाद आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा, एक आपके अंदर एक आत्मविश्वास जगेगा और आपको लग जाएगा, मैं बता रहा हूं कि आप librarian बन सकते हो, हंड्रेड परसेंट librarian आपको बन जाएंगे। और एक कल ही, ठीक है ना भाई, कल ही ध्यान रखना, बिहार से, ध्यान रखना, बिहार से एक व्यक्ति का नाम है, कल एक बिहार से मेरे पास एक फोन आया था, एक लड़के का फोन आया था जिनका नाम है, जो है उसका नाम क्या है, सॉरी, अक्षय कुमार। बिहार से एक लड़के का फोन आया था, उस लड़के का नाम क्या है दोस्तों, उस लड़के का नाम है अक्षय कुमार, ध्यान रखना, उस लड़के का नाम है अक्षय कुमार। उस लड़के ने मुझे दो बातें बहुत बड़ी बताई थी। उस लड़के ने मेरा जो कोर्स लिया था, वो मेरा कोर्स लिया था दो महीने पहले बिहार का, दो महीने पहले उसने लड़के ने कोर्स लिया था। तो दो महीने पहले उसने सबसे पहले ओल्ड कोर्स पूरा पढ़ लिया था, उसने अलग-अलग रजिस्टर में ओल्ड कोर्स को पूरा कर लिया, ठीक है ना भाई, ओल्ड कोर्स को पूरा कर लिया। अब वो रिवीजन कर रहा है न्यू कोर्स से, ठीक है ना भाई, वो रिवीजन कर रहा है न्यू कोर्स से रिवीजन कर रहा है, ठीक है ना। वो अब वापस ओल्ड कोर्स पूरा लिख लिया उसने, लेकिन अब वापस वो कह रहा है सर मैं न्यू कोर्स से रिवीजन कर रहा हूं। उस लड़के ने मुझे बात बताई थी कि सर दो महीने पहले, आज से, आज कितनी तारीख होगी, मान लीजिए आज आपके एक एक जून हो गई है तो उसने कोर्स लिया था एक अप्रैल को, ठीक है ना भाई, अप्रैल और मई। वो कह रहा है कि दो महीने पहले मैं library science के बारे में मुझे कुछ नॉलेज नहीं था, मैं सिर्फ जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहा था। उस लड़के ने क्या कहा था कि मैं सिर्फ जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहा था और मैं लाइब्रेरी में बैठा था और एक दिन मैंने आपका वीडियो देखा था और वीडियो देखकर मैं आपसे इतना प्रभावित हुआ था और हाथों हाथ मैं अपने दोस्त से बात की और दोस्त से बात करने के बाद मैंने डिस्टेंस एजुकेशन जो है यूनिवर्सिटी है वहां से मैंने बीलिप का फॉर्म लगाया है और जल्द मेरा एग्जाम भी हो जाएगा और अभी मेरा एग्जाम नहीं हुआ, जल्द एग्जाम भी हो जाएगा और मैं पास भी हो जाऊंगा। तो मैंने बीलिप का फॉर्म मैंने लगा दिया यूनिवर्सिटी के अंदर और मुझे अब पढ़ना है, क्योंकि जो आप पढ़ा रहे हो वही तो मुझे बिलीप के अंदर पढ़ना है। बिलीप के जो है एग्जाम होंगे तो उसके अंदर मुझे लिखना होता है कि दो महीने पहले जब मैंने आपका जो वीडियो देखा था और मैं जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहा था और आपने बताया था कि बिहार की वैकेंसी आने वाली है और उसने कई दोस्तों से पता भी किया था, ठीक है ना, कि आपने मेरे आप जो उसने मेरे पा, पाँच से सात वीडियो देखे उसको पता चला कि ये library science बहुत ज़्यादा इजी लगती है और आपने library science को बहुत ज़्यादा इजी बता दिया। और दो महीने में दो महीने में उसने कह दिया मैंने पूरा कोर्स कर लिया है और मैं हर टेस्ट देता हूँ और हर टेस्ट के अंदर मेरे अस्सी से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन सही होते हैं, ठीक है ना। तो उस लड़के से बात हुई थी, उसने कहा कि आपने सबसे बड़ी बात तो ये की है कि आपने मुझे नोट्स बनाने के लिए कहा था। वो कह रहा है कि नोट्स बनाने से मुझे हर टॉपिक क्लियर हो गया। नोट्स बनाने से आज मेरे पास इतने प्रॉपर नोट्स बन गए हैं कि जैसे ही जुलाई के अंदर मेरे बहाली आएगी, जून सॉरी जून लास्ट या जुलाई के अंदर बिहार में जब बहाली आएगी तो जनरल पेपर तो मेरा तैयार है ऑलरेडी और library science आपने तैयार करा ली है। और जैसे ही बहाली आएगी और बहाली के बाद मैं तो केवल सिर्फ रिवीजन करूंगा, चार पांच घंटे रिवीजन करूंगा और उसके बाद मैं ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलाऊंगा और इस तरीके से मैं जीत प्राप्त करूंगा। और उसने मुझे वादा किया था, इस लड़के ने अक्षय कुमार ने वादा किया था कि bihar librarian की वैकेंसी आने के बाद मैं बिहार में टॉप वन टॉप टॉप आने की मैं कोशिश करूंगा। तो ये देखिए आप, ऐसे विद्यार्थी भी होते हैं, ठीक है ना। और उसने पूरा कोर्स करने के बाद मेरे से बात की है। कोर्स लेने से पहले उसने बात बात कुछ नहीं किया। जब उसने पूरा कोर्स कर लिया था कि सर अब मैं क्या करूं, तब मैंने उसको कहा कि न्यू कोर्स से वापस रिवीजन करो और हर टॉपिक बाय टेस्ट दो, ध्यान रखना। उस लड़के की बात मुझे बहुत अच्छी लगी थी, उससे मैंने कम से कम 25 मिनट बात की और उसको मोटिवेट किया मैंने, और उसने मुझे विश्वास दिलाया था कि जैसे ही बिहार वैकेंसी आएगी मैं आपको टॉप नंबर वन librarian भर्ती में नंबर वन नंबर वन लाकर मैं आपको दिखाऊंगा, ध्यान रखना। उस लड़का, ये लड़का है जिसका नाम है ये अक्षय कुमार है, और वो कह रहा है कि इतना इजी से आपने पढ़ाया है, ठीक है ना भाई। तो मैंने उसमें, मैंने उसको यही कहा था कि दोस्तों मैं आपको ये कहता हूँ, हमारा मार्गदर्शन है, मेहनत तो आखिरकार आपकी ही रहेगी। ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी जो हैं जिनसे मैं बात करता हूँ और वो इतने प्रभावित होते हैं। तो ये बंदा देख लो आप, दो महीनों के अंदर पूरा कोर्स कर लिया, अब उसको सिर्फ रिवीजन और टेस्ट देने की जरूरत है, जनरल कंपटीशन उसका पहले से ही तैयार था। ऐसे देखो, ऐसे वो विद्यार्थी हैं। तो देखिए, तो बहाली आई नहीं, उसने पहला कोर्स कर लिया। तो वर्तमान में इतने बच्चे होशियार हो चुके हैं, वैकेंसी आने से पहले ही वो सिलेबस को कवर कर लेते हैं। तो ऐसे विद्यार्थी हैं। तो नोट्स एक बार आपको बनाना है। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में आते हैं, ऑफलाइन में आपको जैसे ऑफलाइन मेरे पास पढ़ने आते हैं आप, तो मैं बोल कर लिखा था तो आप लिखते नहीं है, वहां पर भी आपको लिखना पड़ता। मान लीजिए आप कोई किताब लेकर आते हैं किसी राइटर की, लेखक की, तो किताब से आप नोट्स नहीं बनाते, बनाते, लेकिन आपको तो ये सारी चीजें एक जगह पर आपको मिल गई हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपका ये जो मैंने बताया है कि library science को किस तरीके से तैयार कर सकते हैं। और bihar librarian वालों को कहना चाहता हूं, ये हमारा राजस्थान का जो रिजल्ट है जो आप देख रहे हो, हमने पहली बार ऑनलाइन स्कूल इंडिया के माध्यम से हमने यहाँ पर राजस्थान में 100 प्लस बच्चों का सिलेक्शन दिया है। और आज हमारी कोई पब्लिसिटी नहीं है, मुझे ऑनलाइन स्कूल इंडिया यूट्यूब पे सिर्फ 10 महीने हुए हैं, आज 10 महीने में छियालीस हजार लोगों का जो परिवार है ये ऑनलाइन स्कूल इंडिया है। ठीक है ना दोस्तों, मैंने जब पहली बार ऑनलाइन स्कूल इंडिया में आया था तो लोगों ने जिस तरीके से मेरे से बात की है, तो वहां पर मुझे ऐसा लगा कि नहीं, मुझे ऑनलाइन स्कूल इंडिया में इस प्लेटफॉर्म पर आना चाहिए। और जो लोगों, जो एक विद्यार्थी जो होता है, जहां जहां पर वो गलतियां करता है, उन गलतियों को कैसे सुधारा जा सके, कैसे उनको मोटिवेट किया, मोटिवेट किया जा सके, कैसे प्रेरित किया जा सके, वो चीजें मैं आपके लिए बताना चाहूँ। पैसा कमाना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है आप लोगों का सिलेक्शन करवाना। ये मेरे लिए सबसे प्राथमिकता है। आज भगवान की दया से मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल चुकी है, लेकिन आप लोगों के प्रेम की वजह से, आप लोगों के जो है स्नेह की वजह से मेरे अंदर एक हिम्मत आई है, मेरे अंदर एक साहस आया है आपको अच्छे तरीके से पढ़ाने के लिए, ठीक है ना। और धीरे धीरे मैंने राजस्थान थर्ड ग्रेड के अंदर पढ़ाया, फिर केवीएस के अंदर पढ़ाया, तीसरा बैच वापस अपडेट कर रहे हैं। तो एक चीज को मैंने 3 बार पढ़ा दी है, तो अब धीरे धीरे मेरे अंदर भी एक टेक्निक, एक टीचिंग स्टाइल क्रिएट हो रही है आप लोगों को और ज्यादा library science को इजी बनाने के लिए। इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है। ये हमारे राजस्थान के जो क्या है दोस्तों, सेलेक्टेड जो कैंडिडेट है, आपको ध्यान रखना।
जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी से मैं ये कहना चाहता हूं कि आप हमारे प्ले स्टोर में जाकर आप क्या कीजिए, online school India play store में जाकर ऑनलाइन स्कूल इंडिया लिखिए और इस प्रकार का जो जो ऐप है ये आप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप उसके अंदर बहुत सारे डेमो क्लासेज हैं, उन डेमो क्लासेज को भी आप देख सकते हैं। और bihar librarian का जब मैंने कोर्स शुरू किया था तो बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो bihar librarian से जुड़े हुए हैं, जो जिस जिन्होंने बिहार में आने वाली जो librarian vacancy है उसको लाने में वो क्या कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे, बिहार भर्ती लाने में स्ट्रगल कर रहे थे। उन लोगों ने कहा था कि सर आप फीस बहुत कम रखना, तो उन उन लोगों की रिक्वेस्ट के आधार पर मैंने bihar librarian की दोनों पेपर की, दोनों का मतलब general paper, subject, test series, live class, recorded class जो है सभी चीजें सिर्फ एक हजार नौ सौ निन्यानवे रखी। और ये हिंदुस्तान की सबसे कम फीस है, ध्यान रखना। ऑनलाइन स्कूल इंडिया के ऊपर हिंदुस्तान में सबसे सस्ता कोर्स आपको दिया जा रहा है सिर्फ 2000 में। आपको एक हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया का मोटो है, पढ़े उनसे जो स्वयं चयनित है, क्योंकि एक सफल आदमी ही आपको सही राह दिखा सकता है। बाकी दुनिया के अंदर बहुत सारे आदि पूरी दुनिया जो है 90% जो है दुनिया जो है नेगेटिव थॉट से भरी हुई है। कोई नहीं चाहता, देखो आप तैयारी कर रहे हो और आजकल वर्तमान में आपके आसपास जो भी लोग हैं वो सब अधिकतर नेगेटिव थॉट्स रखने वाले होते हैं। कोई नहीं चाहता है, कोई नहीं चाहता है कि आप सफल हो, ठीक है, ध्यान रखना है। लेकिन आपको ध्यान रखना है, ऐसे नेगेटिव लोगों से हमेशा दूर रहना है, एक सकारात्मक सोच के साथ एक इस यात्रा को शुरू करना है। ये अब आपके लिए एक जर्नी बन चुकी है, एक यात्रा बन चुकी है। और इस यात्रा को, इस यात्रा को, इस जर्नी को एक सकारात्मक विचार के साथ आपको शुरू करनी है ताकि आपका जीवन सफल हो सके। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि मुझे तो ईश्वर ने बहुत ज्यादा संघर्ष करवाया है, लेकिन मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि अगले 4 से 6 महीने के अंदर आप librarian बने, ऐसी मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और जाते समय इस क्लास को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस चैनल को, वो चैनल पर जो है बार बार आप कमेंट कीजिए, आप पॉजिटिव कमेंट कीजिए ताकि मुझे आपके जो है पॉजिटिव काम करने के लिए मौका मिलेगा। थैंक यू वेरी मच. मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा आपको आने वाली bihar librarian भर्ती के लिए wish you all the best कहता हूं। Thank you very much. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।